लेटेस्ट खबरे पाने के लिए सस्क्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट खबरे सबसे पहले बिहार और मद्या प्रदेश के कुछ और हिस्सों में दक्षिन पश्चिम मानसून के अगले दो दिनों में आगे बढ़ने के लिए स्थिती अनुकूल है अगले 24 घंटे में पश्चिम मंगाल के परवतिय इलाके सिक्किम, कॉंकन और गोवा में तेज से अती तेज बारिश होने के आसार हैं अरुनाचल प्रदेश, असम, मेघाला, गुजरात, मध्य महराष्ट्र, मराटवाडा, 30 करनाटक और केरल के अलग-अलग हिस्सों में तेज बारिश होने का अनुमान है गांग ये पश्चिम मंगाल, ओडिशा, जारखंड, बिहार, अरियाना, चंडीगड, दिल्ली, पंजाब, मध्य प्रदेश, उत्तर चतीजगड, 30 आंधर प्रदेश, तेलंगाना, रायल सीमा और तमिलनाडु में इस दोरान तेज हवा के साथ बारिश होने के आसार हैं इसके साथ ही उत्तर प्रदेश में धूल भरी आंधी या बारिश होने का अनुमान है उत्तर प्रदेश के अधिकतर हिस्सों, पूर्वी राजस्थान, हरियाना, चंडीगड, दिल्ली, पंजाब, पश्चिम राजस्थान के कुछ स्थानों में गर्म हावा चल सकती है दक्षन पश्चिम मानसून तेलंगाना में अती सक्रिय जबकी तमिलनाडू और तटिय करनाटक में मानसून कमजोग रहा पिछले 24 घंटे में कुंकंड, गोवा, मराटवाडा, तेलंगाना और केरल के अधिकतर हिस्सों में तथा अन्वाचल प्रदेश, असाम, मेघाला, पश्चिम मंगाल के परवतिय इलाके, सिक्किम और मद्य महराष्ट्र के कई हिस्सों में बारिश हुई नागालेंड, मनिपूर, मिजोरम, त्रिपुरा, बिहार, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, मद्यप्रदेश, विदर्भोर अन्वान निकोबार द्वीप समू के कुछ हिस्सों में तथा गांगे पश्चिम मंगाल, ओडिशा, जारखंड, उत्तरप्रदेश, पंजाब, ह 36 गड, गुजरात, 30 आंधरप्रदेश, कमिलनाडू, करनाटक और लक्षद वीप के अलग-अलग हिस्सों में बारिश हुई या फिर गरज के साथ छीन्टे पड़े, अरियाना, सवराष्ट्र, कच्च, रायलसीमा, बिहार, उत्तरप्रदेश, अरियाना, चंडिगड, दि दिल्ली, पूर्वी राजस्थान और पूर्वी मध्या प्रदेश में दिन का तापमान सामाने से बहुत अधिक उपर रहा, सौराष्ट्र और कच्च के शेश हिस्सों में तापमान सामाने से उपर रहा